नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। खत्म हुआ Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा, आयोग ने ऑनलाइन अपलोड किए question paper. Bihar की नदियों में एक बार फिर आया उफान, Sushant Singh Rajput के खाली पड़े बंगले को खरीदेंगी यह actress. Bihar में सामान्य से 27 प्रतिशत कम बारिश। सूर्य कुमार यादव के बल्लेबाजी को लेकर पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज ने दी सलाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। खत्म हुआ Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा, आयोग ने ऑनलाइन अपलोड किए question paper. बीते दिन 26 अगस्त को Bihar लोक सेवा आयोग की तरफ से ली जा रही Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा की समाप्ति हो चुकी है। ऐसे में अब आयोग की ओर से सभी विषयों से जुड़े प्रश्न पत्र को ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। यानी कि वैसे अभ्यर्थी जो अपने प्रश्न पत्र या दूसरे विषय के प्रश्न पत्र को देखना चाहते हैं वह आयोग की वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयोग की ओर से जिस तेजी से परीक्षा समाप्त होने के फौरन बाद सभी विषयों के प्रश्न पत्र जारी किए गए हैं, उससे ऐसी उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही शिक्षक भर्ती परीक्षा की आंसर की भी जारी कर दी जाएगी और परीक्षा के परिणाम भी सितंबर के आखिरी सप्ताह तक जारी कर दिए जाएंगे। Bihar की नदियों में एक बार फिर आया उफान। नेपाल में हुई भारी बारिश की वजह से सूबे की एक दर्जन से अधिक नदियों के जलस्तर में एक बार फिर से तेजी से वृद्धि हो गई है, जिससे कि उत्तर Bihar में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले 48 घंटे में आठ नदियां खतरे के निशान के ऊपर बह रही हैं। कटिहार जिले के महानंदा नदी के जलस्तर में सभी स्थानों पर वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं दूसरी ओर गंगा के जलस्तर में भी उतार चढ़ाव जारी है, जबकि कोसी शांत है। वहीं बरंडी व कारी कोसी नदी के जलस्तर में भी कमी दर्ज की गई है। इसके अलावा सहरसा में कोसी नदी के जलस्तर में वृद्धि के कारण तटबंध के अंदर सैकड़ों गांव में पानी फैल गया है। गंडक बराज वाल्मीकि नगर से अपस्ट्रीम से दो दशमलव दो चार लाख क्यूसेक पानी गंडक नदी में छोड़ा गया है। वहीं गंडक नदी के जलस्तर में भी तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। एक सितंबर तक सरकारी स्कूलों में गेस्ट टीचर होंगे बहाल। इन दिनों Bihar की शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने स्कूल में शिक्षकों की कमी को देखते हुए राज्य के सभी डीएम और उप विकास आयुक्त को पत्र लिख एक निर्देश जारी किया है, जिसमें यह कहा गया है कि वे सभी सरकारी स्कूल जहां शिक्षकों की कमी है वहां एक सितंबर तक गेस्ट टीचर की बहाली कर दी जाए। बता दें कि इसके लिए स्कूल के प्राचार्य को अधिकृत किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले की तुलना में अब स्कूल में छात्र छात्राओं की उपस्थिति बढ़ी है, लेकिन दूसरे ओर कई स्कूलों में पढ़ाने के लिए शिक्षक उस अनुपात में नहीं है जितने अनुपात में बच्चे स्कूल पहुंच रहे हैं। इसी को देखते हुए विभाग की ओर से यह फैसला लिया गया है। Sushant Singh Rajput के खाली पड़े बंगले को खरीदेंगी यह actress. Bihar के लाल और दिवंगत बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput का वह बंगला जहां तीन साल पहले उनकी मौत हुई थी, अब उस बंगले को खरीदार मिल गया है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Sushant Singh Rajput का मुंबई स्थित यह बंगला Mumbai the Kerala story fame Adah Sharma खरीदने वाली हैं। हालांकि इसको लेकर अभी तक अदा शर्मा की ओर से कोई भी पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन उनकी बातों से ऐसे संकेत मिल रहे हैं जैसे यह वह बंगला खरीदने वाली हैं। दरअसल पेपराजी ने एक्ट्रेस को Sushant Singh Rajput के उस बंगले के पास स्पॉट किया था। ऐसे में जब उन्होंने उनसे सवाल पूछा कि क्या वह सुशांत सिंह का घर खरीद रही हैं, इस पर उन्होंने कोई कंफर्म रिएक्शन तो नहीं दिया, लेकिन कहा कि जो भी होगा सबसे पहले आप सबको बताऊंगी और सब सही रहा तो आप सभी को जल्द ही मिठाई खाने को मिलेगी। ऐसे में अब उनके इस बयान से यह कयास लगाए जाने लगे हैं कि दिवंगत एक्टर Sushant Singh Rajput का बंगला अदा शर्मा खरीद सकती हैं। एक truck से तकरीबन 70 लाख का विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करों से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि शराब तस्कर के द्वारा आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला मुजफ्फरपुर जिले के सदर थाना क्षेत्र के कच्ची पक्की चौक के पास का है, जहाँ मद्य निषेध विभाग पटना को मिली गुप्त सूचना के आधार पर सदर थाना की पुलिस और विभाग की टीम के द्वारा कार्रवाई करते हुए एक truck से लगभग 70 लाख की विदेशी शराब बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस कार्रवाई में truck के ड्राइवर और खलासी को भी गिरफ्तार में लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी पहचान रमेश कुमार और लक्ष्मण राय के रूप में की गई है। बता दें कि फिलहाल इस मामले को लेकर पुलिस और विभाग की टीम के द्वारा आगे की कार्रवाई की जा रही है। Bihar में सामान्य से 27% कम बारिश। इस बार Bihar में सामान्य से 27% कम बारिश हुई है, जबकि राज्य के सिर्फ भागलपुर और अररिया जिले में ही सामान्य से अधिक बारिश हुई है। वहीं सहरसा और सीतामढ़ी में सामान्य से आधी भी बारिश नहीं हुई है। बता दें कि प्रदेश के 4 जिलों में सामान्य से 10 और 7 जिलों में 11 से 20% तक कम बारिश हुई है। ऐसे में अगर हम Bihar की राजधानी पटना की बात करें तो यहाँ सामान्य से 41% कम बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार भागलपुर में 706.6 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए, लेकिन बारिश 745.4 मिलीमीटर हुई है, जो कि सामान्य से 5% अधिक है। वहीं अररिया में 1033.6 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए, लेकिन 1066.3 मिलीमीटर बारिश हुई है, जो कि सामान्य से 3% अधिक है। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार जिन 11 जिलों में सामान्य से 20% कम बारिश हुई है, उनमें मुजफ्फरपुर, मधेपुरा, किशनगंज, खगड़िया, सुपौल, वैशाली, पूर्णिया, दरभंगा, कटिहार, बक्सर और बांका शामिल है। वहीं पटना सहित जिन 6 जिलों में बहुत कम बारिश हुई है, उनमें सीतामढ़ी, सहरसा, पूर्वी चंपारण, सारण, पटना व भोजपुर शामिल है। Bihar के इन 6 लड़कियों का Bihar football team में हुआ सिलेक्शन। पंजाब के अमृतसर में 2 सितंबर से आयोजित होने वाले नेशनल गेम राष्ट्रीय बालिका अंडर 14 फुटबॉल चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए Bihar महिला फुटबॉल टीम में सिवान जिले के 6 लड़कियों का चयन किया गया है, जो रानी लक्ष्मीबाई स्पोर्ट अकादमी की खिलाड़ी हैं। बता दें कि सभी 6 खिलाड़ियों के चयन से संबंधित सूचना Bihar राज्य फुटबॉल संघ के महिला विंग के संयोजक जनाब असगर हुसैन द्वारा पत्र के माध्यम से दिया गया है। मालूम हो कि जिन 6 खिलाड़ियों का चयन किया गया है उनमें Savita Kumari goalkeeper, defender Naina Kumari, striker Khushboo Kumari, striker Anshu Kumari, striker Aradhana Kumari एवं मिडफील्डर अंजलि कुमारी के नाम शामिल हैं।
Bihar में यहां बन रहा 111 फीट ऊंचा भव्य श्री राम जानकी मंदिर। Bihar के हाजीपुर के पातेपुर स्थित राम जानकी मठ में करीब तीन करोड़ से अधिक के खर्चे से 111 फीट ऊंचा भव्य श्री राम जानकी मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। बता दें कि मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम अयोध्या में बन रहे रामलला के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद आयोजित किया जाएगा। इस मंदिर को महाराष्ट्र से बुलाए गए 125 मजदूरों के द्वारा दिन रात काम कर तैयार किया जा रहा है। मठ के संबंध में दिगंबर अखाड़े के जुड़े बाबा विश्वमोहन दास के द्वारा बताया गया है कि यह मठ करीब 30 एकड़ में फैला है और यहाँ पर राम जानकी मठ में श्री राम जानकी मंदिर के अलावा संस्कृत हाई स्कूल और संस्कृत कॉलेज भी स्थापित है। मठ में सैकड़ों साल पुरानी गौशाला है और वर्तमान में यहाँ पर करीब 40 गायों के साथ गौशाला से निकलने वाले दूध का प्रयोग मठ मंदिर में आने वाले भक्तों और साधु महात्मा के भोजन और प्रसाद निर्माण में किया जाता है। मंत्रियों के निजी सचिवों के लिए जारी गाइडलाइन पर शिक्षा मंत्री की आई पहली प्रतिक्रिया। Bihar सरकार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा पत्र जारी कर यह कहा गया था कि प्रशासनिक सेवाओं के माध्यम से चुने गए अधिकारियों के अलावा राज्य में मंत्रियों के निजी सचिवों के रूप में काम कर रहे लोगों को सलाह दी गई है कि वह संबंधित विभागों के कामकाज में हस्तक्षेप न करें। वहीं अब इस पर शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर के द्वारा अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। बता दें कि बीते दिन सुपौल शहर के व्यापार संघ भवन में आयोजित जन चेतना कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे डॉक्टर चंद्रशेखर के द्वारा सरकार की गाइडलाइन को बेहतर और स्पष्ट बताया गया है। उन्होंने कहा कि पूर्व में सरकारी और निजी सचिवों के कार्य का ताजा स्पष्ट नहीं हो पाता था। ऐसे में अब इस नोटिफिकेशन के जारी होने के बाद बहुत हद तक सब कुछ स्पष्ट हो चुका है। वहीं जब उनसे के के पाठक के विवाद से जुड़े सवाल पूछे गए तो उन्होंने कहा कि लोग समझने के लिए कुछ भी समझ सकते हैं, लेकिन सरकार के द्वारा दोनों सचिवों का कार्य परिभाषित किया गया है और इसमें विवाद वाली कोई बात नहीं है। Patna Museum के लिए अभी और करना होगा इंतजार। Patna Museum के अपग्रेडेशन का कार्य पूरा न होने के कारण दर्शकों को Patna Museum में घूमने के लिए अभी थोड़ा और इंतजार करना होगा। बता दें कि अभी म्यूजियम में बन रही नई गैलरी के कार्य को पूरा नहीं किया गया है। वहीं इसके प्रवेश द्वार पर स्थित टिकट काउंटर को भी तोड़कर नए सिरे से बनाया जा रहा है। ऐसे में इसके निर्माण हो जाने से मुख्य द्वार से प्रवेश करने के बाद पहले नई दीर्घाएं दिखेंगी। इसकी शुरुआत दक्षिण वाले हिस्से से होगी। इसके बाद पश्चिम की ओर से सीधी या लिफ्ट के माध्यम से म्यूजियम की पुरानी इमारत में प्रवेश कर अन्य दीर्घाएं दिखेंगी, जो अलग अलग विषयों पर आधारित होंगी। संग्रहालय के निदेशक दीपक आनंद के द्वारा कहा गया है कि Patna Museum तीन माह बाद खोलना था, लेकिन अभी अपग्रेडेशन का कार्य पूरा नहीं हुआ है, इसलिए म्यूजियम को अस्थायी रूप से बंद होने की तिथि को जल्दी विस्तारित किया जाएगा। इसकी सूचना इकतीस अगस्त से पहले दे दी जाएगी। Bihar में Dalit vote bank पर दावेदारी तेज। Bihar में लगातार विभिन्न राजनीतिक पार्टियों की ओर से Dalit vote bank को मजबूत बनाने की शुरुआत कर दी गई है। इसी कड़ी में Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन के द्वारा भी Dalit vote bank को मजबूत करने के लिए लगातार क्षेत्र में जाकर संगठन में ज्यादा से ज्यादा दलित को जोड़ने की कोशिश की जा रही है। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता विजय यादव का कहना है कि हमारी पार्टी से बूथ स्तर पर ज्यादा से ज्यादा Dalit वोटर जुड़ रहे हैं और यह काम सिर्फ Bihar में ही नहीं बल्कि कई राज्यों में भी चल रहा है। Dalit vote bank किस तरह से और मजबूत हो, इसको लेकर पार्टी के बड़े नेता और कार्यकर्ता लगातार काम कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर आरजेडी प्रवक्ता एजाज अहमद के द्वारा कहा गया कि Bihar में महागठबंधन की सरकार है और लगातार दलितों के हित में विकास का काम हो रहा है, इसलिए अगले चुनाव में Dalit वोटर महागठबंधन का साथ देंगे। वैसे भी जीतन राम मांझी ने सीटों के लालच में अपने विचार को त्याग कर बीजेपी का दामन थामा है। आपने किया Bihar विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान। आम आदमी पार्टी यानी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पार्टी की ओर से यह ऐलान किया गया है कि उनकी पार्टी Bihar में विधानसभा चुनाव लड़ेगी। उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि वह Bihar में आगामी लोकसभा चुनाव में मैदान में होंगे। दरअसल आप महासचिव संदीप पाठक के द्वारा दिल्ली में Bihar संगठन के नेताओं के साथ बैठक की गई, जहां उन्होंने अपनी यह बात रखी। हालांकि इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि चुनाव लड़ने के लिए एक मजबूत संगठन का होना जरूरी है, इसलिए पहले यहाँ पार्टी गाँव गाँव जाकर अपने संगठन को मजबूत बनाने का काम करेगी और फिर यह निर्णय लिया जाएगा कि Bihar में कितने सीटों पर चुनाव लड़ना है। ऐसे में अब यह आशंका जताई जा रही है कि आपका Bihar से लड़ना Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी JDU और Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की पार्टी राजद की टेंशन बढ़ा सकती है। PM Modi ने जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर कही मन की बात। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा आज अपने चर्चित रेडियो कार्यक्रम मन की बात में अगले महीने से शुरू होने जा रही भारत में जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर कहा कि भारत इसके लिए पूरी तरह से तैयार है। इसके साथ ही उन्होंने चंद्रयान तीन की सफलता को बहुत बड़ा बताते हुए कहा कि चंद्रयान तीन को चंद्रमा की सतह पर उतरे तीन दिन से ज्यादा हो गए हैं। ये सफलता इतनी बड़ी है कि इस पर जितनी भी चर्चा की जाए कम है। भारत का मिशन चंद्रयान नारी शक्ति का भी जीवंत उदाहरण है। इस पूरे मिशन में अनेकों महिला वैज्ञानिकों और इंजीनियर सीधे तौर पर जुड़े रहे हैं। इन्होंने कई अहम जिम्मेदारियां संभाली है। उन्होंने पर्यावरण को लेकर वृक्षारोपण और जल संरक्षण पर भी जोर दिया था। इसके अलावा PM Modi ने यमुना नदी में बाढ़ और पहाड़ी क्षेत्रों में भूस्खलन समेत अन्य घटनाओं की चर्चा की। सूर्य कुमार यादव के बल्लेबाजी को लेकर पूर्व भारतीय इस्लामी बल्लेबाज ने दी सलाह। भारतीय टीम के धाकड़ बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव के बल्लेबाजी के क्रम को लेकर भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज वसीम जाफर के द्वारा बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने हाल ही में भारत लॉन्च पैड से बातचीत करते हुए कहा कि सूर्य कुमार के पास ऐसा खेल है जिससे वह वनडे क्रिकेट में भी सफल हो सकते हैं। उन्हें लगता है कि 50 ओवर की क्रिकेट में बत्तीस वर्षीय खिलाड़ी को नंबर छह पर खिलाया जा सकता है और वहां पर वह अपनी क्रिकेट और अपने शॉट खेल पाएंगे। सूर्या उनकी कप्तानी में खेले हैं और वसीम के सामने डेब्यू भी किया है। उन्होंने नंबर चार पर हमेशा बल्लेबाजी की है, लेकिन मौजूदा समय में सूर्या ने अपने गेम पूरी तरह से बदल लिया है, जिसकी वजह से उन्हें टी ट्वेंटी क्रिकेट से वनडे क्रिकेट में अपने खेल को बदलने में परेशानी हो रही है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच।
नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, मोटू रंगीला, सदुल्लाह पलवी, उमेश ऋषिदेव, कमलेश शर्मा, नन्नू गोलू कुमार, कन्हैया कुमार, जमशेर आलम, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, रोशनी खातून, हलेश्वर कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, त्रिलोक कुमार, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में धान की रोपनी कैसी हुई है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।